नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, Delhi में गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स के लिए teachers recruitment का नोटिफिकेशन आ गया है। आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के कैंडिडेट इस recruitment के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ नर्सरी teachers की recruitment है, primary teachers की, उसी के साथ साथ TGT और PGT के अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसियां आई हुई हैं। सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से गवर्नमेंट recruitment से जुड़ी अपडेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। ये देखिए दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। केरला स्कूल आर के पुरम की तरफ से recruitment का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ये गवर्नमेंट एडेड स्कूल है, Kerala school R K P dot O R G ये ऑफिशियल वेबसाइट है। ऑफिशियल वेबसाइट पे अबाउट अस है, अबाउट अस में वैकेंसीज है। वैकेंसीज पे हम क्लिक करते हैं, ये पेज अपने सामने ओपन हो रहा है। तो यहाँ ये देखिए दोस्तों, ये वैकेंसी नोटिफिकेशन यहाँ ये आ गए हैं। यहाँ नर्सरी टीचर के दो हैं, असिस्टेंट टीचर के दो, लेक्चरर कंप्यूटर साइंस मतलब PGT कंप्यूटर साइंस की एक वैकेंसी, PGT केमिस्ट्री की एक, PGT हिस्ट्री की एक, TGT कंप्यूटर साइंस की एक, TGT मलयालम की एक, TGT नेचुरल साइंस की दो, पियोन एमटीएस की एक, माली एमटीएस की एक, स्वीपर एमटीएस की एक और चौकीदार एमटीएस की एक वैकेंसी आई हुई है। ये देखिए, knowledge of Malayalam is essential for serial number one, two and twelve. Serial number one, two और 12 के लिए असेंशियल है मलयालम, आपको आनी चाहिए मलयालम लैंग्वेज। बाकी rule regulation directorate of education government of NCT of Delhi के अकॉर्डिंग ही आपके यहाँ रहेंगे। Kerala education society senior secondary school sector आठ R K Puram, a linguistic minority government aided school है। तो recruitment का नोटिफिकेशन आ गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 11 नवंबर 2024 है। आपको अपनी application the manager Kerala school sector आठ आर के पुरम new Delhi एक एक शून्य शून्य दो दो यहाँ भेज देनी है 11 नवंबर 2024 तक। ये आवेदन करने की अंतिम तिथि है। एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए मैंने क्लिक किया, ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो गया है। इसी तरह से यहीं पे recruitment रूल्स भी आप यहाँ क्लिक करेंगे, इस प्रकार से ये recruitment रूल्स भी आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ से recruitment रूल्स ध्यान से पढ़ लीजिएगा। एज लिमिट वगैरह यहाँ दर्शाई गई है, अपर एज लिमिट तीस साल यहाँ दी गई है। तो ये ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा आवेदन करने से पहले। अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो फिर आप यहाँ आवेदन कर सकते हैं इस recruitment के लिए।